प्यारे विद्यार्थियों, आज हम विद्यार्थी आकलन सेट दो नवंबर 2022 कक्षा दस विषय हिंदी का जो पेपर है उसको विस्तार पूर्वक हल करेंगे। आशा है आपको ये वीडियो पसंद आएगा। प्यारे विद्यार्थियों, मेरे चैनल Navjal Education Silarpur को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें तथा कमेंट करें। प्यारे विद्यार्थियों, यह पेपर कुल बीस अंक का है और इसके लिए साठ मिनट का समय निर्धारित किया गया है। एक से दस तक जो प्रश्न हैं वे एक अंक के हैं। ग्यारह और बारह संख्या का जो प्रश्न है वो दो नंबर का है। तेरह और चौदह वाले जो प्रश्न हैं वे तीन तीन अंक के हैं। प्रश्न नंबर एक, जलजात शब्द का अर्थ क्या है? जलजात शब्द का अर्थ कमल है। प्रश्न नंबर दो, फसल किसके स्पर्श की महिमा है? फसल हाथों के स्पर्श की महिमा है। मृग तृष्णा का अर्थ है धोखा या छलावा। प्रश्न नंबर चार, योग का अर्थ क्या है? योग का अर्थ जोड़ना होता है। प्रश्न नंबर पाँच, शहनाई बनाने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? रीढ़ का प्रयोग किया जाता है। कर्मवाच्य और भाववाच्य में अंतर बताना है। कर्मवाच्य में कर्म की प्रधानता होती है, भाववाच्य में भाव की प्रधानता होती है। सत्कर्म में कौन सा उपसर्ग है? सत्कर्म में सत उपसर्ग है। प्रश्न नंबर आठ, किस स्त्री ने बड़े बड़े ब्रह्मवादियों को हरा दिया था? अत्रि की पत्नी ने बड़े बड़े ब्रह्मवादियों को हरा दिया था। प्रश्न नंबर नौ, मधुरवाणी की तुलना दवा से क्यों की जाती है? मधुरवाणी की तुलना दवा से इसलिए की गई है क्योंकि यह थकान दूर कर देती है। पवन शब्द में कौन सी संधि है? पवन में अयादि संधि है और ये स्वर संधि का ही भेद है।
प्रश्न नंबर ग्यारह, दुलारी ने टुन्नू का उपहार क्यों ठुकरा दिया? दुलारी एक बड़ी उम्र की थी, जबकि टुन्नू उससे बहुत छोटा था। दुलारी और टुन्नू के हृदय में एक दूसरे के प्रति अगाध प्रेम था। टुन्नू का दुलारी के घर आना दुलारी को अच्छा नहीं लगता था, इसलिए दुलारी ने टुन्नू द्वारा लाए गए साड़ी के उपहार को ठुकरा दिया ताकि वह दोबारा उससे न मिले। प्रश्न नंबर बारह, मैं क्यों लिखता हूँ पाठ का उद्देश्य स्पष्ट कीजिए। इस पाठ में लेखन कार्य की प्रक्रिया को स्पष्ट किया गया है। लेखक ने बताया है कि लेखन कार्य वास्तव में आंतरिक अनुभूति से उत्पन्न भावों की व्याकुलता से होता है। कभी कभी भारी दबाव के कारण लेखन कार्य किया जाता है, किंतु जो लेखन कार्य आंतरिक अनुभूति की प्रेरणा से लिखा जाता है वह वास्तविक कृति होती है, रचना होती है। लेखक ने इस बात को हिरोशिमा से घटित घटना के वर्णन से सिद्ध किया है। लेखक ने जब वहाँ पत्थर पर मनुष्य की आकृति को जो विस्फोट के समय भाप बनकर उड़ गया, विस्फोट से उत्पन्न भयानक दृश्य को साक्षात रूप में अनुभव किया है। प्रश्न नंबर तेरह, जीवन में सुरंग सुधियाँ सुहावनी से कवि का अभिप्राय जीवन की मधुर स्मृतियाँ हैं। आपने अपने जीवन में कौन सी मधुर स्मृतियाँ संजो कर रखी है? हर किसी के जीवन में कई मधुर स्मृतियाँ होती हैं। उदाहरण के लिए अपने बचपन के उन दिनों को याद करता हूँ जब मैं अपनी कक्षा में हमेशा प्रथम तथा दूसरा स्थान प्राप्त किया करता था। जीवन में घटित कुछ घटनाएँ ऐसी होती हैं जो अनायास ही स्मृति पटल पर कौंधती रहती हैं। दिन तो बीत जाते हैं किंतु घटनाएँ अपने अस्तित्व को हमेशा बनाए रखती हैं। फूल के मुरझा जाने पर उसकी सुगंध पर्यावरण में महकती रहती है। ऐसी घटनाएँ भी होती हैं जो पीछा नहीं छोड़ती। ऐसी सुखद घटनाएँ होती हैं जिनका चित्रण हम बार बार करते हैं और उस चित्रण से आनंद की अनुभूति होती है।
प्राथमिक स्तर पर खेले जाने वाले खेल, पीटीए सम्मेलन, शिशु शिविर आदि की यादें जिन्हें हम कभी भी नहीं भुला सकते। प्रश्न नंबर चौदह, स्त्रियों को पढ़ाने से अनर्थ होते हैं। कुतर्कवादियों के इस दलील का खंडन द्विवेदी जी ने कैसे किया है, अपने शब्दों में लिखिए। स्त्रियों की शिक्षा से अनर्थ होने से अनर्थ होने की बात पर द्विवेदी जी ने इसका विरोध किया है। उन्होंने स्त्री शिक्षा को समाज की उन्नति के लिए आवश्यक माना है। उन्होंने यह तर्क दिया है कि यदि स्त्री शिक्षा से अनर्थ होता है तो पुरुषों के द्वारा किए गए अनर्थ भी उसी शिक्षा के परिणाम होने चाहिए, जैसे चोरी करना, डाका डालना, हत्या करना, घूस लेना आदि। ये सभी गलत काम का कारण शिक्षा नहीं अपितु मानवीय प्रकृति पर आधारित है। अतः हमें स्त्री शिक्षा का समर्थन करना चाहिए।